CBT video भाग दो में आपका स्वागत है। अभी तक हमने बात की थी कि हमारे सोचने के वह कौन-कौन से गलत तरीके होते हैं जिनको हमें ढूंढना है, ढूंढकर उनको एक लिस्ट बनानी है और लिस्ट बनाने के बाद हमने उनके सामने उन बातों को लिखना है जो सही है, जो हेल्दी हैं। दोनों के बीच में तीन चार घंटे का अंतर होना चाहिए ताकि तब तक आपका मूड चेंज हो चुका हो। अब हम उन बातों को करते हैं, उन cognitive techniques के बारे में बात करते हैं जिनका प्रयोग हम cbt के अंदर आमतौर पे करते हैं। यह बहुत सारी हैं, सबका वर्णन करना यहाँ पॉसिबल नहीं है, लेकिन मैं कुछ विशेष टेक्निक्स का आपके सामने सैंपल पेश कर रहा हूं, उदाहरण पेश कर रहा हूं, ताकि आपको समझ आ सके कि अब आपने cbt में अगले पड़ाव में क्या करना है। पहली टेक्निक है इडियोसिंक्रेटिक मीनिंग, यानी कि आ, हम लोग अपने मन के अंदर अपनी एक डिक्शनरी बना रखी होती है, अपने शब्दावली बना रखी होती है, और जब हम उन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं तो उन शब्दों से जुड़ी हुई हमारे मन के अंदर बहुत सारी भावनाएं भी पैदा हो जाती हैं। जैसे कि कोई व्यक्ति आके हमें कहता है कि मैं अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा, तो फिर एक मनोवैज्ञानिक होने के नाते हम उससे ये पूछ, पूछते हैं कि आपकी ये बर्बादी की मतलब क्या है, मतलब आप बर्बाद होने में क्या-क्या बर्बाद हो जाएगा, क्या आपका घर बर्बाद हो जाएगा, फैमिली बर्बाद हो जाएगी, और बर्बादी के किस-किस लेवल तक आप बर्बाद होंगे। तो हम पूरी उसकी जो वो शब्द इस्तेमाल कर रहा है उसका पूरा एक तरीके से हम उसका विश्लेषण करते हैं, उसका पूरा एक एनालिसिस उसके सामने करते हैं, पेशेंट के सामने। धीरे-धीरे उसको समझ आने लग जाता है कि जो ये शब्द इस्तेमाल कर रहा है और जो उसका मतलब वो निकाल रहा है उसका मतलब वो नहीं है। तो धीरे-धीरे रोगी को अपने मन के अंदर उन बातों के, उन शब्दों के मतलब समझ आने लग जाते हैं जो वो जाने अनजाने में बोलकर अपने आप को परेशान करता है। cbt की दूसरी बड़ी प्रसिद्ध टेक्निक है क्वेश्चनिंग द एविडेंस. जब हम किसी से बात करते हैं तो हमें उस व्यक्ति से उसके विश्वासों के बारे में एविडेंस मांगने चाहिए। अब देखिएगा, जैसे कि आपके दिमाग के अंदर कोई बात चल रही है और आप आ, सोच के बैठे हुए हैं कि ये मेरा अटल विश्वास है। एक मनोवैज्ञानिक होने के नाते जब हम सोचते हैं तो हम सामने वाले व्यक्ति के जो विश्वास हैं उन विश्वास, विश्वासों को कागज पे लिखते हैं और फिर हम उससे पूछते हैं कि आपका ये विश्वास कैसे बना, इसके पीछे एविडेंस क्या है, इसके पीछे सपोर्टिंग फैक्ट्स क्या है, आपको क्यों लगता है कि जो ये आपका विश्वास है चाहे वो नेगेटिव है, आखिर आपको वो सही कैसे महसूस होता है। जब हम इस तरीके से एक पेशेंट से उसका सारा का सारा एनालिसिस करते हैं, उससे एविडेंसेस मांगते हैं, तो फिर धीरे-धीरे रोगी को यह समझ आने लग जाता है कि जो उसका सोचने का तरीका है वो सही नहीं है।
cbt की तीसरी बड़ी टेक्निक है री एट्रीब्यूशन। जब भी कोई जिंदगी में कोई घटना घटित होती है, कोई अच्छी घटना होती है, बुरी घटना होती है, तो आमतौर पे ये देखा गया कि जब भी कोई बुरी घटना होती है तो नेगेटिव माइंड के लोग जो होते हैं या जो बीमार सोच के लोग होते हैं या जो बीमार हो चुके होते हैं, वो आमतौर पे उन घटनाओं के लिए स्वयं को जिम्मेदार मानते हैं, अपनी ही गलती मानने लग जाते हैं। तो हम इस तरीके की गलतियों की पूरी एक लिस्ट बनाते हैं और उसके बाद हम लिस्ट बनाने के बाद री एट्रीब्यूट करना सिखाते हैं कि ये जो गलती हुई है, ये जो तुम्हारी ज़िंदगी में बात हुई है, ये तुम्हारे कारण से नहीं हुई है, ये किन्हीं और कारणों से हुई है। वो कारण ढूंढे जाते हैं, वो बातें बताई जाती हैं। कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई बुरी घटना होती है तो हम सारी की सारी जिम्मेदारी जो है खुद ले लेते हैं। वो जिम्मेदारी हम खुद लेने की बजाय मनोवैज्ञानिक होने के नाते हम रोगी को सिखाते हैं कि उसके लिए वह अकेला जिम्मेदार नहीं है, उसके लिए और बड़े फैक्टर जिम्मेदार हैं जिनको भी बात करना बेहद ज़्यादा जरूरी है। cbt की चौथी सबसे बड़ी टेक्निक है रैशनल रिस्पॉन्डिंग। इसे हम डिफंक्शनल थॉट रिकॉर्ड के फॉर्मेट में रिकॉर्ड करते हैं। जैसे किसी व्यक्ति के मन में कोई विचार आया और ये विचार अपने आप ही आ गया और वो विचार इतना नेगेटिव था और उस विचार के आने पे नेगेटिव इमोशंस पैदा हो गए, जो विचार के जो इमोशंस हैं वो भी अपने आप आए हैं। अब हम cbt में ऐसे विचारों और भावनाओं को आइडेंटिफाई करते हैं और फिर रोगी को सिखाते हैं कि इसका जो रैशनल रिस्पॉन्स है, सही वाला रिस्पॉन्स है, वो क्या हो सकता था। cbt की पांचवी टेक्निक है स्केलिंग। इस टेक्निक में रोगी को हम एक स्केल बनाने के लिए कहते हैं। मान लीजिए कि एक व्यक्ति कहता है कि मैं बहुत बुरा हूं, तो हम उसे एक जीरो से लेकर सौ तक एक कागज के ऊपर एक स्केल बना के दिखाते हैं। सौ का मतलब है बहुत बुरा होना और जीरो का मतलब है बहुत अच्छा होना। अब हम उसे कहते हैं कि अपने आप को रेट करो कि आप कितने बुरे हो, मतलब आप 88 पॉइंट पे आते हो, 90 पे आते हो, 75 पे आते हो, किस पॉइंट पे आते हैं। तो जब हम रोगी को वो एक स्केल बना के दिखाते हैं तो रोगी को अपने बारे में जो कॉग्निशन है वो काफ़ी क्लियर हो जाती है। उसे धीरे से समझ आता है कि अभी तक मैं अपने आप को बेहद बुरा समझ रहा था, लेकिन जब हमने उस स्केल के ऊपर अपने आप को देखा तो मुझे लगा कि मैं उतना बुरा भी नहीं हूं जितना मैं अपने अपने बारे में बुरा सोच रहा हूं। डी कैटेस्ट्रोफाइजिंग, इस टेक्निक में रोगी को सिखाया जाता है कि जो वह बुरे से बुरा सोच रहा है, क्या सचमुच इतना बुरा हो सकता है, और अगर कोई बुरी बात हो भी सकती है तो उसके बुरे होने की संभावना कितनी है, उसके लाइकलीहुड कितनी है। इस प्रकार से cbt में बहुत सारी टेक्निक्स प्रयोग में लाई जाती हैं, जैसे सेल्फ इंस्ट्रक्शन है, थॉट्स स्टॉपिंग है, डिस्ट्रैक्शन है, ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स का प्रयोग किया जाता है। ये सारी की सारी टेक्निक्स यहाँ पे बतानी संभव नहीं है, क्योंकि मैं आपको समझा रहा हूं, आप उस चीज़ को समझिएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि जो टेक्निक है इस cbt में वो ये है कि हमने लोगों का सोचने का नज़रिया बदलना है। ये तो सोचने के नज़रिए की बात है। अब कुछ बिहेवियरल टेक्निक्स भी हैं।
जैसे एक्टिविटी शेड्यूलिंग, असर्टिव ट्रेनिंग, जिसमें हम लोगों को अपने मन की बात सही प्रकार से कहना सिखाते हैं, उन्हें नो कहना भी सिखाते हैं। इसी तरीके से रिलैक्सेशन ट्रेनिंग दी जाती है। ये सब टेक्निक्स हम इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि cbt के अंदर दो बातों का मिश्रण होता है। एक हम सोचने का तरीका, सोचने का नज़रिया जिसे हम कोग्निशन कहते हैं, उसकी बात करते हैं, उसके डिस्टोर्शन की बात करते हैं, उनको ठीक करने के बारे में टेक्निक्स की बात हम लोग करते हैं। और दूसरी तरफ हम कुछ बिहेवियरल टेक्निक भी इस्तेमाल करते हैं जिसमें जो मन के अंदर पैदा होने वाली चीज़ें हैं उनके कारण जो शरीर में पैदा हो रहा है, उन दोनों चीज़ों की हम एक तरीके से तालमेल बिठाते हैं ताकि व्यक्ति अच्छा सोचे तो उसके शरीर में अच्छा हो, जब उसका शरीर अच्छा हो तो उसके मन में अच्छे विचार आए। इस तरीके से हम cognitive behavioural therapy के अंदर विभिन्न मानसिक विकारों का इलाज करते हैं। इस सारी बात को आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर हम अपने मन में चल रहे विचारों को समझ लें कि वह कितने नेगेटिव हैं, नेगेटिव की जगह हम पॉजिटिव विचारों को रिप्लेस कर दें तो कुछ ही दिनों के अंदर हमारी ज़िंदगी भी ज़िंदगी में बाहर आ जाएगी, हमारी ज़िंदगी गुलजार हो जाएगी, क्योंकि हम फिर हमें लंबे समय तक दवाइयाँ खाने की ज़रूरत नहीं है। और इस बात को याद रखिएगा कि अगर हमने अपने सोचने का तरीका चेंज नहीं करते हैं तो हम चाहे कितना अपना इलाज करवा लें, हम लोग ठीक नहीं हो सकते हैं। cbt के सेशंस के अंदर मैं बहुत सारी वर्कशीट्स का इस्तेमाल करता हूं। ऐसी एक वर्कशीट अभी मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, आप उसको घर पे कागज़ पे बना लीजिएगा और फिर आप उसको खुद करके देखिएगा। और याद रखिएगा, मैंने आपको पहले बताया था कि cbt एक बहुत बड़ी, बहुत इफ़ेक्टिव एक थेरेपी है जिससे हम तमाम किस्म के मानसिक जो बीमारियां हैं उनका इलाज कर सकते हैं। लेकिन, लेकिन इसके लिए हमें विशेषज्ञ मनोवैज्ञानिक की ज़रूरत होती है, हर जगह उपलब्ध नहीं होते हैं। इसलिए मैंने बड़े सारांश में, बड़े छोटे रूप में मैंने आपके सामने ये थेरेपी रखी है ताकि आप थोड़ा बहुत इसका फ़ायदा अपने घर पे बैठे-बैठे कर सकें। अगर आपके मन में कोई संशय है, कोई विचार है, कोई बात है, आप करना चाहते हैं, इस थेरेपी के बारे में बोलना चाहते हैं, तो आप इन बॉक्स के अंदर लिख दीजिएगा। जैसे ही मुझे समय मिलेगा मैं आप लोगों को इसका जवाब जरूर दूंगा। और याद रखिएगा कि मैं पिछले लंबे समय से मानसिक सेहत के क्षेत्र में काम कर रहा हूं और मेरा उद्देश्य केवल ये है कि जो लोग दूर दराज बैठे हुए हैं, जिन लोगों तक कोई सुविधा नहीं पहुंच रही है, जिनका इलाज नहीं हो रहा है, उन तक मैं कम से कम थोड़ी सी राहत भेज सकूं, उनका मैं इलाज करने में उनकी सहायता कर सकूं और किसी न किसी ढंग से उनका जो, जो मानसिक समस्याएं हैं उसके समाधान के बारे में उनसे बातचीत कर सकूं। अगर आपने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके सब्सक्राइब कीजिएगा।